हेलो दोस्तों, yash tv की एक और फ्रेश कमाल वीडियो में आप सभी का दिल से स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार ऐसे penny stocks के बारे में जो कि काफ़ी रेयर है, ज़्यादा चर्चा में नहीं है और यहाँ पर अच्छे खासे रिटर्न्स कमाने का मौका बन सकता है, क्योंकि ये स्टॉक्स के बिजनेसेस मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉमिसिंग लगे और इन स्टॉक्स में आगे चल के हम research कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपने yash tv को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करके रखिए, क्योंकि stock market से रिलेटेड मैं बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ फ्री में देते रहता हूं, जिसका आपको ज़रूर लाभ उठा लेना चाहिए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ही मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये वीडियो सिर्फ इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए है। इस वीडियो के जरिए मैं कोई भी स्टॉक टिप या स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं देना चाहता, तो किसी भी penny stocks में निवेश करने से पहले आपको अपनी ओर से research करना ये सबसे इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, टॉपिक पर बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा ये वाला वीडियो अभी तक नहीं देखा तो ज़रूर जाकर देखिए। दस अनमोल रतन ऐसे स्टॉक्स मैंने शेयर किए हैं आपके साथ जो कि काफ़ी ज़्यादा आपको इंटरेस्टिंग लग सकते हैं। तो वीडियो ज़रूर चेकआउट कीजिए, बहुत ही नॉलेजेबल ऐसा वीडियो बना है और इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बगैर बढ़ते हैं हमारे आज के टॉपिक पर, जो कि है चार penny stock से रिलेटेड। हमारी लिस्ट में सबसे पहला penny stock है Texmo pipes and fittings limited. ये company primarily plastic pipes and fittings की मैन्युफैक्चरिंग करती है। तो फिर ये कंपनी के जो पाइप्स होते हैं ये बहुत सारे सेक्टर्स में यूज़ होते हैं, जैसे कि इंडस्ट्रीज़ में, फैक्ट्रीज में, रियल एस्टेट प्रॉपर्टीज़ में और ऑटोमोबाइल्स में भी इनके पाइप्स यूज़ होते हैं। रिसेंटली इस कंपनी ने अपना बिजनेस डाइवर्सिफाई किया है। अभी ये company CPVC pipes and PVC pipes के लिए मोल्डेड फिटिंग्स भी बनाती है, जो कि एक इंटरेस्टिंग एक्सपांशन है। कंपनी का अगर हम लोग बुक वैल्यू नोटिस करें तो ये एटी रुपीज़ के करीब है और कंपनी का करंट मार्केट प्राइस ये चौदह रुपये पे ट्रेड कर रहा है। तो कंपनी का शेयर प्राइस ये काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट पे ट्रेड कर रहा है as compare to book value. Texmo pipes का अगर हम लोग मार्केट कैपिटल नोटिस करें तो ये 40 करोड़ रुपीस के करीब है। कंपनी की बैलेंस शीट पे 48 करोड़ रुपीस का कर्जा भी है। ये एक बहुत बड़ा अमाउंट है, लेकिन कंपनी की बैलेंस शीट पे इसके सामने रिजर्व्स एंड सरप्लस में 187 करोड़ रुपीस पड़े हैं, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट हो जाता है। और कंपनी अपने रिजर्व्स एंड सरप्लस यूज करके इजीली अपना लोन क्लियर कर सकती है इन द फ्यूचर. अगर हम लोग कंपनी का बिजनेस देखें तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों। कंपनी का बिजनेस प्रॉफिटेबल है और अभी रिसेंटली प्रमोटर्स ने बाइंग करी है अपने स्टॉक में एट द लोअर लेवल्स। तो ये अगेन एक पॉजिटिव हो जाता है, क्योंकि अगर प्रमोटर्स अपने बिजनेस में ज़्यादा कॉन्फिडेंट है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स बाय कर रहे हैं, इसका मतलब ये कंपनी आगे चल के अच्छा कर सकती है। तो ये स्टॉक को हमें डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रख देना चाहिए।
हमारी लिस्ट में अगला penny stock है GP petroleum limited. GP petroleum हमारे एक सब्सक्राइबर ने सजेस्ट किया था, इसीलिए मैंने इस स्टॉक को अपनी लिस्ट में ऐड किया है। तो जीपी पेट्रोलियम ये मैन्युफैक्चर करती है लुब्रिकेंट ऑयल, जो कि मेटल पार्ट्स को स्मूथ वर्किंग करने के लिए यूज होता है। सो दोस्तों, जीपी पेट्रोलियम ये स्पेशली इंडस्ट्रियल लुब्रिकेंट्स और ऑटोमोटिव लुब्रिकेंट्स भी मैन्युफैक्चर करती है। कंपनी का बिजनेस ये India में भी चलता है और ओवरसीज में भी चलता है। कंपनी का मार्केट कैपिटल अगर हम लोग नोटिस करें तो ये 196 करोड़ रुपीस पर है। कंपनी के ऊपर कर्जा ये 38 करोड़ रुपीस का है और कंपनी के रिजर्व्स एंड सरप्लस में ही 194 करोड़ रुपीस पड़े हैं, जो कि कंपनी आगे चलकर यूज कर सकती है अपने एक्सपांशन प्रोजेक्ट्स में। तो इसका मार्केट कैपिटल ये 196 करोड़ का है और सिर्फ रिजर्व्स में ही इनके पास 194 करोड़ रुपीस का कैश पड़ा है, जो कि एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बात है इतने छोटे स्टॉक के लिए। मोस्ट इंपॉर्टेंटली कंपनी का बिजनेस काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल है और ये एक क्लोजली हेल्ड कंपनी है, क्योंकि प्रमोटर्स का इस कंपनी में 73% की शेयर होल्डिंग है। तो प्रमोटर्स के पास बहुत ज़्यादा शेयर होल्डिंग है और ये छोटी कंपनी आगे जाकर अच्छा परफॉर्म कर सकती है। तो फिर ये स्टॉक भी हम अपनी वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड करके रख सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि penny stocks में बहुत ही ज़्यादा रिस्क होती है। ये अगर चले तो चांद तक जाएंगे और नहीं चले तो शाम तक बंद भी हो सकते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हमें क्या करना है, अगर कंपनी की मैनेजमेंट अच्छी है, उसकी वर्किंग बहुत ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है, तो वो penny stock पे हम लोग थोड़ा भरोसा कर सकते हैं। लेकिन अगर मैनेजमेंट ही अगर चोर निकली तो वहाँ पे हमारा पैसा डूबना ये 100% तय है। तो बहुत ही सोच समझकर हमें किसी भी penny stock में निवेश करना चाहिए। दोस्तों, हमारी लिस्ट में अगला penny stock है ज़ोडिएक एनर्जी लिमिटेड। ये कंपनी बेसिकली बहुत सारे पावर प्लांट्स की इंस्टॉलेशन एंड मेंटेनेंस का काम करती है। तो बहुत सारी बड़ी पावर कंपनीज ये ज़ोडिएक एनर्जी को कॉन्ट्रैक्ट्स देती है पावर प्लांट्स की इंस्टॉलेशन करने के लिए। तो ये कंपनी बहुत ही छोटी लगती है, लेकिन ये बहुत ही तेज़ी से अपना बिजनेस ग्रो कर रही है। कंपनी का बुक वैल्यू अगर हम लोग देखें तो ये 28 रुपीज़ पर है और कंपनी का शेयर प्राइस ये 20 रुपए के भाव पे ट्रेड कर रहा है। इनका अगर हम लोग रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें तो ये 20% पर है। तो कंपनी अगर 100 रुपया इन्वेस्ट करती है तो वहां से ये 20 रुपया इजीली कमा लेती है। कंपनी का अगर हम लोग सेल्स ग्रोथ नोटिस करें तो ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है एट 60%। तो एवरी ईयर कंपनी 60% से अपना सेल्स बढ़ा रही है। और अगर इनका रिटर्न ऑन इक्विटी देखें तो ये भी काफ़ी सरप्राइजिंग है एट 14%। तो 14% किसी भी छोटी कंपनी को रिटर्न्स देना ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, लेकिन ये कंपनी कंसिस्टेंटली ये काम कर रही है।
आगे अगर हम लोग इनका मार्केट कैपिटल नोटिस करें तो मैंने जैसा कहा कि बहुत ही छोटी ये कंपनी है, पंद्रह करोड़ का इनका मार्केट कैपिटल है और कंपनी के बैलेंस शीट पे चार करोड़ का कर्जा भी है। लेकिन आगे हम लोग इनके रिजर्व्स एंड सरप्लस नोटिस करें तो थर्टीन करोड़ का इनके पास रिजर्व्स एंड सरप्लस है। तो कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा प्रॉफिटेबल है, लेकिन इन्हें आगे चल के भी कंसिस्टेंसी दिखानी पड़ेगी अगर कंपनी को बहुत तेज़ी से ग्रो होना है तो। तो ये स्टॉक को हम शॉर्ट टर्म के लिए अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको अपना नया डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो फ्री लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। उस लिंक पर क्लिक करके आप पाँच मिनट में अपना न्यू डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। दोस्तों, हमारी लिस्ट में अगला penny stock है मोल्टेक टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। ये कंपनी मोल्टेक ग्रुप की कंपनी है। तो कंपनी ये मोस्टली सिविल इंजीनियरिंग के बिजनेस में है, यानी अगर कोई कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड काम है, कोई स्ट्रक्चर खड़ा करना हो तो ये वर्क मोल्टेक टेक्नोलॉजीज करता है। इसके अलावा ये कंपनी मैकेनिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड भी काम करती है। जैसे किसी कार, बस या फिर प्लेन के पार्ट्स फिट करने हो तो ये वाला वर्क भी मोल्टेक टेक्नोलॉजीज करती है। तो मोल्टेक ग्रुप की मुझे एक बात बहुत पसंद आती है कि ये लोग अपनी बैलेंस शीट पे ज़्यादा डेट नहीं रखते। तो कंपनी का मार्केट कैपिटल ये 95 करोड़ रुपीस का है और कंपनी की डेट ये सिक्स करोड़ रुपीस की है। तो फिर इस स्टॉक को आपको डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रखना चाहिए। और मोल्टेक पैकेजिंग जैसे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स का वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों, हमारी लिस्ट में अगला penny stock है प्रेसमैन एडवर्टाइजिंग लिमिटेड। प्रेसमैन ये एक कोलकाता बेस्ड एडवर्टाइजिंग एजेंसी है जो कि बहुत सारी मीडिया सर्विसेज प्रोवाइड करती है online as well as print media. तो कंपनी ये स्पेशल सर्विसेज प्रोवाइड करती है मीडिया प्लानिंग में, मीडिया बाइंग में, डिजाइनिंग एंड डिजिटल सर्विसेज भी ये कंपनी प्रोवाइड करती है और इसके अलावा ये पब्लिक रिलेशन की सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है। तो ये कंपनी बहुत सारी मीडिया सर्विसेज प्रोवाइड करती है to corporate brands, financial institution और गवर्नमेंट क्लाइंट्स को भी ये कंपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है मीडिया की। तो कंपनी के बहुत सारे क्लाइंट्स है, प्राइवेट क्लाइंट्स भी है और गवर्नमेंट क्लाइंट्स भी है, जो कि एक प्लस पॉइंट हो जाता है इस कंपनी के बारे में। डेट फ्री स्टॉक है और कंपनी का मार्केट कैपिटल ये 36 करोड़ रुपीस के करीब है और इनकी बैलेंस शीट पे रिजर्व्स में 34 करोड़ रुपीस का सरप्लस भी है। तो फिर दोस्तों ये एक डेट फ्री कंपनी है, कंपनी का बिजनेस प्रॉफिटेबल है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली कोविड 19 में इनकी मीडिया सर्विसेज के लिए डिमांड कम नहीं हुई है। उल्टा कोविड 19 में मीडिया सर्विसेज के लिए डिमांड और भी ज़्यादा बढ़ गई है। तो ये कंपनी एक डिविडेंड पेइंग कंपनी है और ये एक अपना प्रॉफिट जो भी होता है वो अपने शेयर होल्डर्स के साथ भी शेयर करती है। तो ये पॉइंट दोस्तों मुझे मैनेजमेंट का सबसे अच्छा लगा। बहुत ही छोटी कंपनी होने के बावजूद ये कंपनी डिविडेंड रेगुलरली पे कर रही है। और अगर हम लोग इस स्टॉक में प्रमोटर होल्डिंग देखें तो ये 47% के करीब है। तो ये एक बहुत बढ़िया स्टॉक मुझे लगा बिजनेस प्रॉफिटेबल है, डेट फ्री कंपनी है और ये short term as well as long term में अच्छा कर सकती है। तो इसे भी हम अपनी वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड करके रख सकते हैं। लेकिन दोस्तों किसी भी penny stock में हमें आग बंद करके इन्वेस्ट नहीं करना है। ये मैं वीडियो सिर्फ इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए बनाता हूँ। इन स्टॉक के ऊपर आप अपनी तरफ से research कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, नहीं पसंद आया तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हो। अगर आपने मेरे चैनल yash tv को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करके रखिए ताकि stock market से रिलेटेड बहुत सारी इंफॉर्मेटिव अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे।